हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही YouTube channel Ncert Platform पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं हिंदी व्याकरण से महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि प्रत्येक परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं और यूपी टेट CTET के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट साबित होंगे। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित विलोम युग्मों में से कौन सा शुद्ध नहीं है? समूल निर्मूल सही है, सत असत सही है, सरस नीरज ये गलत है। इसमें सरस और नीरस होना चाहिए था, नीरस। संग निस्संग ये भी सही है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित विलोम युग्मों में कौन सा शुद्ध नहीं है? तृषा तृप्ति यह सही है, तेजस्वी निस्तेज सही है, तृप्त अतृप्त यह भी सही है, यह वाला गलत है, तो सही उत्तर होगा तंद्रा और मंद्रा। अगला प्रश्न इसका तीसरा है, निम्नलिखित विलोम युग्मों में कौन सा शुद्ध नहीं है? ढांढस त्रास ये सही है, ठोस तरल सही है, झंकृत झंझावत यह सही नहीं है, और झोपड़ी और महल ये भी सही है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। निम्नलिखित विलोम युग्मों में कौन सा शुद्ध नहीं है? भूषण कुभूषण यह सही है, वंध्या उर्वरा यह भी सही है, रत अरत यह सही नहीं है, लावण्य और माधुर्य यह सही है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा क्योंकि उसमें नहीं पूछा गया है। रुग्ण का विलोम क्या होता है? रुग्ण का विलोम होता है स्वस्थ। अगला प्रश्न, प्रफुल्ल का विलोम क्या होता है? प्रफुल्ल का विलोम होता है म्लान। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? आम और कलम संज्ञा हैं। अगले वर्ष हमें नौकरी शुरू की थी। ऐसी एकाध बातें और देखने में आती हैं। मैंने बाजार से धागा, कंघी, दर्पण और पुस्तकें खरीदे। इसमें सही उत्तर है आम और कलम संज्ञा है। अगर इसमें पूछा गया अगले वर्ष हमने, तो थी, थी का मतलब है पिछले वर्ष की अगर हम बात की जाती तो थी लाना सही था इस तरीके से। और इसमें जो लास्ट वाला है, मैंने बाजार से धागा, कंघी, दर्पण और पुस्तकें खरीदी, खरीदी आना चाहिए, लास्ट के अनुसार क्रिया आती है। निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य कौन सा है? मनोहर का मकान श्याम से ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पर अगर आता श्याम के मकान से ज़्यादा बेहतर है तो ये शुद्ध होता। दिवाकर वैद्य को नारी का ज्ञान अच्छा है, नाड़ी होना चाहिए था यहाँ पर, नाड़ी का ज्ञान अच्छा है। क्या आपने अभी तक भोजन नहीं किया है? यह बिल्कुल सही है। मैंने भगवत गीता पढ़ा है, यह यहाँ पर पढ़ी आना चाहिए, मैंने भगवत गीता पढ़ी है।
निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? मेरा अनुग्रह है कि आप मेरे घर पर आने का आग्रह करें। तुम मेरी त, मेरे तरफ इस तरह क्या देख रहे हो? लोग परस्पर एक दूसरे से घृणा करते हैं। पर्वत के शिखर ऊंचे हैं। इसमें सही उत्तर हो जाएगा पर्वत के शिखर ऊंचे हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? प्रेमचंद का श्रेष्ठतम उपन्यास गोदान है, इसमें गोदान सही नहीं लिखा है। यामा महादेवी का काव्य संकलन है। समाज के भिखारियों से कृपा करनी चाहिए, आपकी सूचनार्थ निवेदन है। इसमें जो सही उत्तर है यामा महादेवी का काव्य संकलन है, बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में अशुद्ध वाक्य कौन सा है? पुस्तकों का प्राकथन परिचय परिचयात्मक होता है। रविता हिंदी की शोधार्थी है, वह रुग्ण अवस्था में पड़ा है, मुझे पुस्तक चाहिए। इसमें क्या है? प्राकथन सही सही नहीं लिखा है। प्राकथन इस प्रकार से लिखा जाता है, प्राकथन। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा क्योंकि ये अशुद्ध है। अनुग्रहित शब्द के लिए एक शब्द क्या होगा? कि जो अनुग्रह से युक्त हो। अनुग्रहित मतलब जो अनुग्रह से युक्त हो, ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा। अनिर्णीत के लिए एक वाक्य क्या है? जो अनिर्णीत है उसके लिए एक वाक्य क्या है? जिसका निर्णय हो सकता है, जिसका निर्णय ना हो चुका हो। सही उत्तर है जिसका निर्णय ना हो चुका हो। सब्यसाची शब्द के लिए एक वाक्य क्या है? सदा सत्य बोलने वाला, बाएं हाथ से कार्य करने वाला, जिसने बहुत कुछ सुना हो, अपनी इच्छा के अनुसार आचरण करने वाला। सही उत्तर है बाएं हाथ से कार्य करने वाला। अगला प्रश्न, कष्ट सहकर होने वाला। जो कार्य कष्ट सहकर होता है उसे क्या कहा जाता है? दुष्कर। जो कार्य कष्ट सहकर होता है उसे दुष्कर कहा जाता है। अगला प्रश्न, जिस जिसने मृत्यु को जीत लिया हो, जिसने मृत्यु को जीत लिया हो उसे क्या कहा जाता है? मृत्युंजय। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। रात में विचरण करने वाला, इसके लिए एक शब्द क्या होता है? निशाचर। निशा मतलब रात्रि और चरमानी विचरण करने वाला। जो रात में विचरण करता है उसे निशाचर कहा जाता है। कौन सा तत्सम तद्भव में त्रुटिपूर्ण है? कौन सा? अड्डा अट्टा, यह सही है। अनूठा अनुत्थ, यह भी सही है। अदरक, ये आद्रक लिखा हुआ है, इसका सही किस प्रकार से लिखा जाएगा? द्रा आएगा इस पे और ऊपर रा भी लगेगा, इस प्रकार से होता तो यह सही होता। अदरक का तत्सम शब्द यह होता है। अकाज अकार्य, ये बिल्कुल सही है।
इमली का तत्सम शब्द क्या है? इमली का तत्सम शब्द है अम्लिका। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न, ऊखल का तत्सम रूप क्या है? ऊखल का तत्सम रूप क्या है? तो उदखल इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही है। निम्नलिखित में तत्सम है, तत्सम कौन सा है? कंगन, कचहरी, कूष्मांड, क्यों? इसमें जो तत्सम है वह है कूष्मांड, क्योंकि कुम्हेड़े, जो कुम्हेड़ा एक प्रकार का फल होता है जिससे पेठा बनता है, उसका तत्सम शब्द होता है कूष्मांड। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। कृत्यग्रह का तद्भव क्या है? कृत्यग्रह का तद्भव क्या है? तो कचहरी का तद्भव होता है कृत्य गृह। कचहरी का तत्सम क्या होता है? कृत्य गृह। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? अशीत, अच्छत, आशीष, आचमन। आचमन शब्द तो तत्सम है ही, आशीष भी तत्सम है, अशीति भी तत्सम है, जबकि अच्छत एक प्रकार का तद्भव शब्द है। निम्नलिखित में से विशेषण क्या है? विशेषण क्या होता है? जो शब्द की विशेषता बताते हैं। इनमें से उक्ति, उपार्जन, एकांत या उन्मुक्त। उन्मुक्त का अर्थ होता है आज़ाद, तो आज़ाद एक प्रकार का शब्द है जो विशेषता बताता है। सही उत्तर हो जाएगा उन्मुक्त। निम्नलिखित में से विशेषण है, विशेषण क्या है? जो किसी की विशेषता बताए। चुगली विशेषण नहीं है, चेष्टा भी विशेषण नहीं है, गुस्सैल एक प्रकार का विशेषण है। गुस्सैल एक प्रकार का विशेषण है। गुस्सैल उस व्यक्ति के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है जो जिसका स्वभाव गुस्से वाला हो। निम्नलिखित में से विशेष्य है, विशेष्य क्या होता है? जो जिसकी विशेषता बताई जाए, जिसकी विशेषता बताई जाए उसे विशेष्य कहते हैं। तो इसमें गश्त विशेष्य शब्द हो सकता है। सटीक गश्त, सतर्क गश्त, इस प्रकार के शब्द हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो गश्त की हम विशेषता बता सकते हैं। निम्नलिखित में से विशेषण है, कौन सा विशेषण है? फुर्ती, प्राचीनता, प्राचीन या प्रसव। सही उत्तर है प्राचीन। Option number A, option number C प्राचीन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से विशेष क्या है? विशेष क्या है निम्नलिखित में से? तो झंकार, झगड़ालू, झंकृत या डरावना। झगड़ालू विशेषण है, झंकृत भी विशेषण है, डरावना भी विशेषण है, लेकिन जो झंकार है यह एक प्रकार का विशेष है। घनघोर झंकार, तो घनघोर यहाँ पर विशेषण हो जाएगा और झंकार विशेष हो जाएगा। निम्नलिखित में से विशेषण क्या है?
तमाशा, ताकत, तोतला, दशरथ। दशरथ संज्ञा है, तोतला एक प्रकार का विशेषण है। यह विशेषता बताता है जो बोलने में थोड़ा हिचक हिचकिचाता हो। निम्नलिखित में से विशेषण नहीं है। काया, कागजी, एशियाई और ईर्ष्यालु। इसमें काया शब्द एक प्रकार का विशेषण नहीं है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से विशेषण है, कौन सा विशेषण है? इच्छा, इनाम, ईमान, उत्तेजित। सही उत्तर है उत्तेजित। निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण नहीं है? इसमें पूछा गया है। चिन्हित एक प्रकार का विशेषण है। चंगा यह भी एक प्रकार का विशेषण है। जड़ता, जड़ता एक प्रकार का पदार्थ का गुण है और यह विशेषण नहीं है, इसीलिए यह सही उत्तर हो जाएगा। चौथा एक प्रकार का विशेषण है जो जिस सभी संख्याएं एक प्रकार के विशेषण के अंतर्गत आती हैं। वह श्रेष्ठ कवि है में विशेष क्या है? विशेष मतलब जिसकी विशेषता बताई जाए, तो कवि की विशेषता बताई जा रही कि वह श्रेष्ठ है, तो विशेष हो जाएगा कवि। कवि इसका सही उत्तर हो जाएगा, विशेष से है वह। अगला प्रश्न, कंघी का तत्सम शब्द क्या है? कंघी का तत्सम शब्द है कंकति। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। कूची का तत्सम शब्द क्या है? कूची का तत्सम शब्द है कूर्चिका। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। कच्चा का तत्सम रूप क्या है? कच्चा का तत्सम रूप है होता है कषण। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। केकड़ा का तत्सम रूप क्या होता है? केकड़ा का तत्सम होता है करकट और कपड़ा का होता है करपट। अगला प्रश्न, कौन सा युग्म तत्सम की दृष्टि से अशुद्ध है? तृण, दंड, वत्स, परख, कपाट, एकादश, राज। ये एक प्रकार का मिसप्रिंट हो गया है, तो अगला देखते हैं, ये गलत है थोड़ा, अगला देखते हैं। किसी को कोई काम करने के लिए उत्तेजित या विवश करना, इसके लिए एक शब्द क्या होता है? प्रतोद। ऑप्शन नंबर ए सही है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न आपको किसी ने नहीं कराए होंगे। अगला प्रश्न, जो नृत्य करता है उसके लिए क्या कहा जाता है? नर्तक कहा जाता है, जो नृत्य करता है उसके लिए। जो पीना चाहता है उसे क्या कहा जाता है? पिपासु। जो पीना चाहता है उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है शब्द पिपासु। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य क्या है? तुमको यहाँ क्या काम है? अपना पराया की भावना, मौर्यकालीन समय में लोग सुखी थे, कढ़ाई के लिए रेशमी धागे उत्तम होते हैं, इसमें सही शब्द है, कढ़ाई के लिए रेशमी धागे उत्तम होते हैं। यहाँ पर अपने पराये की भावना आनी चाहिए। मौर्यकालीन, मौर्यकाल में लोग सुखी थे, यह इस्तेमाल होना चाहिए। तुम्हें यहाँ क्या काम है, यह होना चाहिए था। निम्नलिखित में से अशुद्ध क्या है? दानादार चाय, इसमें दानेदार चाय होना चाहिए था, दानेदार, यही अशुद्ध है और तीनों शुद्ध है। मुझे क्या करना है, यह पाठ पढ़ो, तुम्हें यह पाठ पढ़ना है। निम्नलिखित वाक्य में कौन सा अशुद्ध है? इत्र में सुगंध है, उसे शक मत करो, खेत में क्या बोया है, तुमने सब मामला बिगाड़ दिया। सही उत्तर है उसे शक मत करो क्योंकि ये गलत दे रखा है। निम्नलिखित विलोम शब्द में कौन सा शुद्ध नहीं है? सौधर्म, सौधर्म्य, वैधर्म्य सही है। सरस ये सही नहीं है क्योंकि यहाँ पर नीरस होना चाहिए था। सिद्ध साधक यह सही है, सुधा गरल ये भी सही है। इसी के साथ ही आपका ये सेट कंप्लीट हुआ। मिलते हैं अगली वीडियो में। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद।